Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो Video लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करेंगे तीन Stocks की, तीन शेयर्स की बात करेंगे और इन Stocks को देखिए और समझिए। एक बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पे, एक स्टार्टिंग लेवल पे, एक बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे। और ये लेवल क्या है, ग्राउंड, स्टार्टिंग, नेक्स्ट लेवल, उनको समझ देंगे, मोमेंटम को समझेंगे, प्रोबेबिलिटी को समझेंगे इस Video के माध्यम से। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। और स्टार्ट करते हैं विंध्या टेलीलिंक्स। अब आप कहोगे यार वाह, विंध्या टेलीलिंक्स, ये स्टॉक ऐसी बात नहीं है कि ये आपके सामने पहली बार आ रहा है। ये स्टॉक आपके सामने बिल्कुल ठीक रडार में आया था और विंध्या टेलीलिंक आज की डेट में आप देख रहे होंगे कि 2000 का प्राइस, जो कि टारगेट प्राइस था, इजीली अचीव कर चुका है। अब विंध्या टेलीलिंक्स को ये वीकली चार्ट है, अगर इस वीकली चार्ट को आप देखो और समझो, मैं कहूंगा कि 2022 में जो जुलाई अगस्त में एक बढ़िया रैली आई थी, उसके बाद अगर इस स्टॉक को समझो और देखो तो आपको कौन सा टाइम ऐसा लग रहा है कि बेस्ट अपॉर्चुनिटी का टाइम होगा। देखिए मैं अगर इस स्टॉक को देखूं तो मेरे हिसाब से वीकली के टाइम पे ये कंसोलिडेशन बहुत ही बेहतरीन कंसोलिडेशन थी जो कि चल रही थी 1300 के लेवल पे, और इस कंसोलिडेशन के बेसिस पे जो टारगेट था वो ये लेवल था जो कि आज की डेट में अचीव हुआ है, 2000 का टारगेट, 2000 का ये लिक्विडिटी जोन कितनी आसानी से। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि कितना पेशेंस चाहिए होता है। मैं अगर पेशेंस की बात करूं तो 4 महीने इस साल का, 2-3 महीने पिछले साल के, यानी कि इस स्टॉक को 1300 से 2000 के लेवल पे पहुंचने में, यानी कि 50% की रैली में कितना टाइम लग गया, ऑलमोस्ट आप कहो कि 50% की रैली में इसको 6-7 महीने लग गए। तो इतना पेशेंस बड़े टाइम फ्रेम पे चाहिए होता है। आप देखिए कितना अमेजिंग ये मूव था, उसके बाद ये सेंटर वाला मूव। लेकिन विंध्या टेलीलिंक्स को अगर आप वीकली चार्ट को देखोगे, जैसा मैंने आपके सामने वीकली चार्ट रखा है और मैं आपके सामने इसके आ, मोमेंटम बॉक्सेस को सामने ड्रॉ करता हूं, तो देखिए ये आज का चार्ट है। ये आज के चार्ट में जरा इस एरिया का Momentum Box देखिए, देख रहे हो ये वीकली चार्ट का मोमेंटम है। प्राइस 200 SMA की साइकिल स्टार्ट हो रही है, कंसोलिडेशन दे रही है, और उसके अलावा अगर आप इसको देखोगे तो ये लेवल रिजॉल्व हो रहा है। तो बहुत इंपॉर्टेंट, और आज की डेट में विंध्या टेलीलिंक अपने टारगेट जोन पे पहुंच चुका है। लेकिन जब विंध्या टेलीलिंक का हमारे पास ये नंबर आया था, देखिए ये विंध्या टेलीलिंक, यानी कि यहाँ पे हमने आदित्य बिरला ग्रुप के अलग-अलग Stocks की बात करी थी, बिरला ग्रुप के Stocks की, ये देखिए ये वीकली के चार्ट पे एमएसीडी को देखिए, वीकली के चार्ट पे आप आरएसआई को देखिए, और वीकली के चार्ट पे प्राइस को देखिए, और प्राइस क्या 1300 समथिंग का प्राइस है, और आज की डेट में टारगेट बहुत आसानी से अचीव हो गया लिक्विडिटी जोन।
हमेशा ध्यान रखें टारगेट आपका। अब जो लोग यहाँ पे बाई करेंगे, ये जिन लोगों ने इस ब्रेकआउट पे बाई किया होगा, ऐसा नहीं कि स्टॉक और ऊपर नहीं जा सकता, जा सकता है, बट हमेशा close to the moving average buy करना सबसे बढ़िया बेहतरीन मैं कहूंगा लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी होती है। ये भी देखिए close to the moving average अगर यहाँ पे आप बाय करो तो आपको पास पता है कि आपका स्टॉप लॉस क्या है, यहाँ पे बाय करो तो आपको पता है आपका स्टॉप लॉस क्या है, लेकिन away from moving average buy करना बहुत ही रिस्की। लेकिन इस स्टॉक में जब ये वॉल्यूम्स बने थे, खास करके इस मूव ने इस स्टॉक की तरफ बहुत सारे प्लेयर्स का ध्यान आकर्षित किया। आप देख रहे होंगे कि प्राइस करेक्ट जरूर हो रहा है लेकिन लो वॉल्यूम के साथ, प्राइस करेक्ट जरूर हो रहा है लेकिन लो वॉल्यूम के साथ। ये अपने आप में स्मार्ट मनी की पहचान है। ये तो वीकली का बेस बनाना, मतलब अगर छोटे Stocks की बात करें यानी कि कैश Stocks की बात करें जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन कम होता है, तो उनके बड़े टाइम फ्रेम के ऊपर ही जाया कीजिए, क्योंकि वो बढ़िया मैं कहूँगा टाइम फ्रेम रहता है। और अब हम चलते हैं अगले स्टॉक की तरफ। विंध्या टेलीलिंक्स के बाद हम आते हैं फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज पे। अब विंध्या टेलीलिंक अपने आसमानों पे टारगेट जोन में पहुंच रहा है। फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज एक सौ पिचासी के प्राइस पे पहुंचा है, ग्यारह हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, उधार मुक्त कंपनी फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज, ये देखिए आज एक सौ पिचासी पे पहुंच गया। अब इसका वीकली चार्ट देखिए, मैं आपको क्यों ये लेके आया हूं ये स्टॉक, ध्यान देना। और ऐसा नहीं कि ये स्टॉक भी आपके सामने पहली बार आ रहा है, ये स्टॉक आपके सामने बिल्कुल जड़ पे हम लेके आ गए थे। जड़ मतलब ये लेवल एक सौ सत्तर बहत्तर का ये लेवल जब स्टार्ट हो रहा था मूव तो आपके सामने आ गया था। क्यों आया था? इस वॉल्यूम को देख के, इस वॉल्यूम के देख के बड़ा वॉल्यूम बनते ही ये स्टॉक आपके सामने आया था। अभी पिछले एक दो हफ्ते पहले मैं कहूंगा अप्रैल के स्टार्टिंग में ये I think ये स्टॉक आपके सामने आया था। और ये मूव देखिए धीरे धीरे करके स्टार्ट हो रहा है। पहला टारगेट जोन और फिर आगे की कहानी। लेकिन ये close to the moving average था। जब आपके सामने चीजें आती है तो अगर यकीन नहीं है तो ये देखिए ये स्टॉक बिल्कुल मूव स्टार्ट हो रहा था। ये देखिए ये अप्रैल सीरीज में 172 के आसपास का प्राइस है। तो जस्ट मूव स्टार्ट और फिनोलेक्स पाइप को आप देख रहे हो कि कैसे धीरे धीरे करके चीजें पॉजिटिव हो रही है, पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। और अब अगर फिनोलेक्स यहाँ पे पहुंच जाए, फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज अगर ये पाइप यहाँ पे पहुंच जाए 245 पे, तो क्या है, away from the moving averages हो जाता है, तो रिस्क आपका बढ़ जाएगा। अब इसी चीज को अगर आप छोटे टाइम फ्रेम पे देखो तो कैसा दिख रहा है, देखिए डेली टाइम फ्रेम पे हम देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। देखिए बियरिश साइकिल थी, बुलिश साइकिल हुई, बुलिश साइकिल के बाद आपको जो स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा और आज का वॉल्यूम आपको और इंप्रेसिव लगेगा। देखिए आज का वॉल्यूम और इंप्रेसिव लगेगा, लेकिन अगर आप प्राइस एक्शन की ये लाइंस ड्रॉ करते हो, पीक पे टच करते हुए, देखिए कहां पे आया, बिल्कुल जड़ पे वॉल्यूम बना बढ़िया वाला। लेकिन हम जैसे अप्रैल सीरीज में आपके लिए स्टॉक लेके आए थे इन जोन्स में, उसके बाद बढ़िया करेक्शन इसने दिया, फिर रैली आई, फिर करेक्शन, और आप देख सकते हो आज का वॉल्यूम अपने आप में इंप्रेसिव। लेकिन आज के वॉल्यूम से पहले जो स्टार्टिंग वॉल्यूम देखिए ये वाला और इंप्रेसिव वॉल्यूम था, फिर करेक्शन आता है और फिर आप देखिए। इसीलिए हमेशा ध्यान रखना है, स्मार्ट मनी की पहचान होगी। अगर कोई बड़ा प्लेयर एक्टिव है तो वो बड़ा वॉल्यूम खरीदेगा, और छोटे शेयर में जो बड़ा वॉल्यूम है वो बड़ी प्राइस की तरफ देखिए एक्शन लेगा। ये देख रहे हो, ये बड़ी, ये स्मार्ट मनी का पहचान है, बड़ा प्राइस रेंज विद बड़ी वॉल्यूम। अगर इसको साथ अगर आपको रिलेट करना है तो आपको बड़ी कैंडल्स वॉल्यूम की देखने को, ये प्राइस की भी देखने को मिलेंगी बड़े वॉल्यूम के कैंडल के साथ। So this is smart money.
आज देखिए बड़ी कैंडल बनी है, बड़े वॉल्यूम के साथ बनी है, तो अपने आप में बहुत कुछ बयां कर रहा है कि भाई ये छोटा नहीं बल्कि लंबी दूरी की मिसाइल तैयार हो रही है। और आप देख सकते हो क्या इंपॉर्टेंट लेवल, देखिए प्राइस जहां से रैली हुआ वापस बेस बनाने आया, वापस बैलेंस बनाने आया और अब फिर से स्टार्ट हो रहा है मूव। ये है फिनोलेक्स पाइप। अब फिनोलेक्स पाइप को आपने देख लिया, अगर फिनोलेक्स पाइप का जैसे हमने कहा आपको, ये देखिए ये स्टार्ट हो रहा था, ये आपके सामने हमने मंथली का चार्ट रखा था, इसकी डिटेल में चर्चा की थी, वीकली का चार्ट आपके सामने रखा। अब एक और स्टॉक की बात करने वाले हैं जो है सौराष्ट्र सीमेंट। जैसे आपने देखा विंध्या टेलीलिंक कहाँ है, आसमानों पे। फिनोलेक्स पेपल के पाइप क्या है, ये जस्ट मूव स्टार्ट हो रहा है, हो गया, मोमेंटम बन रहा है। अब सौराष्ट्र को देखिए, अब सौराष्ट्र को आप देखोगे ये एक स्टेप और नीचे है, एक पीक पे है, एक स्टार्ट, एक और स्टेप नीचे है, जो अगर आप देखोगे सौराष्ट्र के वीकली चार्ट, ये तीनों वीकली चार्ट है। देखिए सौराष्ट्र के वीकली चार्ट को देखोगे आप कहोगे क्या बना रहा है, equal bottom kind of scenario, high point high point high point, low high lower high lower low lower low base, खत्म। अब सिचुएशन, अब पॉजिटिविटी, सब कुछ 200 एसएमए के इर्द गिर्द हो रहा है, तो इंतजार रहेगा। पिछली बार जब 200 एसएमए की साइकिल की स्टार्ट हुई थी तो सौराष्ट्र ने क्या किया, 60 से 120 तक का सफर। छोटा स्टॉक है लेकिन बड़ा टाइम फ्रेम है। अब ये इंपॉर्टेंट, इसीलिए छोटे Stocks में आपको मैं कहूंगा एक दिन दो दिन नहीं, थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम वाइज सोचना है। और पिछली रैली को देखिए, जैसा हम स्मार्ट मनी की पहचान के बारे में बात करते हैं तो वो क्या है, वॉल्यूम। पिछली रैली में बड़ा वॉल्यूम और गायब, उसके बाद तो वॉल्यूम देखिए यहां से लेके यहां तक अगर आप वॉल्यूम देखोगे तो in comparison to this, in context to this, volume is गायब। तो अब जो है स्टॉक क्या फिर से रडार में आ रहा है, तो बेस को थोड़ा टाइम भी लग सकता है। तो देखते हैं छोटे टाइम फ्रेम में, चलते हैं डेली टाइम फ्रेम में कैसी सिचुएशन है। डेली टाइम फ्रेम में क्या साइकिल स्टार्ट हो रही है नहीं हो रही है। ऐसा दिख रहा होगा कि भाई पिछली साइकिल को अगर आप देखोगे तो 40 के लेवल से स्टार्ट होके गई थी देखिए, और इस बार की साइकिल देखिए कहाँ स्टार्ट हो रही है, 60 के लेवल से साइकिल स्टार्ट हो रही है। देखिए जरा देख सकते हो साइकिल स्टार्टिंग देखिए बिल्कुल पोस्चर तैयार कर रही है स्टार्ट होने का। तो ये 60 के लेवल से ड्रॉ करते हैं इस लेवल को। रिस्क मैनेजमेंट के बारे में अगर बात करें तो 48 का स्टॉप लॉस तैयार। लेकिन ये स्टॉक लंबी दूरी की मिसाइल, पहली टारगेट ए जोन, दूसरा टारगेट जोन, तीसरा टारगेट जोन जहां से बड़ा फॉल आया था, चौथा टारगेट जोन और ऊपर, फिर फाइनल लिक्विडिटी जोन जो तो काफी दूर है मैं कहूंगा, लेकिन ये जोन हमारे लिए इंपॉर्टेंट। तो 60 से 120 तक का सफर क्या सौराष्ट्र सीमेंट तय कर पाएगा? लेकिन आपको मिल गया क्लू। सीमेंट के बारे में बात कर रहे हैं तो सीमेंट यहीं तक सीमित नहीं रहना है, बाकी सीमेंट के स्टॉक को देखना है। फिनोलेक्स पाइप की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो यही इसके पीयर ग्रुप के और स्टॉक को देखना है। तो ये आपको एक क्लू देते हैं, एक स्टॉक आपके सामने आ गया तो भी अब आपके इस तरीके से सिचुएशन देखने को मिलेगी कि ऐसा ऐसा चार्ट कहाँ पे बन रहा है। तो इसलिए आपको कहा जाता है प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है।
महीने के 5000 चार्ट्स आपको प्रैक्टिस करवाए जाते हैं लॉन्ग साइड के, लेकिन अगर आपको शॉर्ट साइड की भी अंडरस्टैंडिंग करनी है तो प्रैक्टिस को करना पड़ेगा डबल। और ये देखिए प्रैक्टिस के बिना ये चीजें काफी टफ है, तो प्रैक्टिस जरूरी है। वाइंड अप करता हूँ Video को, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और कमेंट्स के थ्रू बताते रहें यहाँ पे कहाँ पे स्टार्ट हो रही है साइकिल, और हमें मोटिवेट करने के लिए कमेंट करते रहें। Thank you, thank you for watching the video.